हेलो एवरिवन, मैंसर्फ रावल गुनाओद और आज मैं बात करने वाद हूँ टंग के बारे लिए हेडे नेक का एक इंपोर्टेंट टॉपिक है जनरली टंग और इसके टंग जनरली पूछा जाता है है यह चाहें एंसर्फ करें या जनरल अगर यंगर यह थी दोनों के शाटनको चीजे इंपोर्टेंट हैं। इसवीडियो पंदर और उड्व् जी के शाटनको दनको बोग्रैंट जनरली इस वीडियो को अगर में चाता तो इस स्पलिट भी कर सकता था मतलब ALL तो एक., तीन व वही होती है बार-बार वही बोलता हूंने हों चल्ट है कहने के मतलब यह है इसलिए और जो मतलब मैं वीडियो बनाता हwn चाह्य पर आज तो जहेर सी बाते खतम रहते हैं जाए है तो अब इस टंग को अगर अगर continue देखर को है जब ही 10 समझ में आएगा यह जो वीडियो बनेगा यह अगर मैं बात करना चाहूं तो 40-45 में के something का वीडियो बनेगा यार तो घ्याल से देखेगा और घ्याल से सुनियेगा जब ही आपको 10 समझ में आएगा इसमें बारी की बारी के से चीज़े बता हूँआ एक एक चीज़ बता हूँआ जनरली टंग के बारे तो आजाता हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा है तो बिना टाइम वेस्ट की अपने टोपिक बता हूँ तग इब बात की जाये तो ऊंग एक मस्कुलर और्गन सबसे पहले सेकंड पॉइंट है कि जो टंग हैज इसका वोल्यंट्री नेज़र होता है यार यहें कंट्रोल करता है मदल्ण ये खुद जो टंग होती है हमारी वह मतलब कंट्रोल कर सकती है किसी भी तरह का मोमेंट को कि इसलिए इसकर वॉलेंटर्य नेचर होता है कि में बात करता हूँ कि इसके एक्षणल और उनक member कि और ने सिर्फार्फी वहाँ बात करता हूं तीष थ시다 है जान कर ども सर्फेस और एक होता है nem सब्सक्राइब ऑपर सर्फेस के अगर बात करो तो एक सुन होता है प्रिजड क्य Quarter कि जब कि जो लौयर सर्फेजगा बात करें तो यह इसमूथ होता है क्योंकि किसी भी तरका कोई प्रेपिला यहां प्रेजन नहीं होता है उसके बाद में next मैं बात करता हूँ कि जो upper surface इसको dorsum भी बोला जाता है और इसको जो dorsum बोला जाता है तो मतलब इसके दो तरह के part होते हैं एक oral part होता है और एक pharyngeal part होता है और फेरेंजियर पार्ट को वंधर पार्ट भी बोल सकते हैं और जो पेपिला के अगर बात करो तो पेपिला क्या है पेपिला एक प्रोजेक्शन है जो हमारे म्यूकस मेंब्रेन के जंडली जो हमारे एक जंडली अपर सर्फेस पे प्रेजेंट होते हैं और जिसकी वज़े से रफ होता है surface उसके बाद में next है कि जो यह वादा जो inner और जो lower surface है यह smooth है क्योंकि इसके अंदर किसी भी तरह का कोई पेपिला नहीं है और यह भी mucos membrane से बना होता है और इसके अंदर only एक ही part present होता है that can be oral जब कि इसके अंदर दोनों पार्ट थे oral part भी था और pharyngeal part भी था हो जाएगा तो यह सारी बात करी मैंने actional feature के बारे में अब मैं बात करता हूँ इसके diagram से समझता हूँ कि किस तरह से present होता है तो ध्यान से देखेगा diagram तो यह इसका diagram है generally tongue का diagram है यह मैंने बनाया tongue का diagram और यह tongue का diagram के देखो दो तरह के part होता है यह posterior one third part यह वाला यहां से ले इस शेप का एक groove होता है जिसको बोला जाता है sulcus terminus जो pink color से मैंने show कर रखा यह वाली इस शेप के line groove और यह बीच में जो दो sulcus terminus right और left से आते है और बीच में circle type का formation करते ही यह होता है forearm and secum मतलब मैं बोलूं कि sulcus terminus है यह sulcus terminus है जो tongue है उसको posterior one third और entry two third में डिवाइड कर कि जो tongue है वो divide होती है anterior two third और posterior one third वो किसके basis पे होती है तो वो sulcus terminals के basis पे होती है जो sulcus terminals होता है ना जो V-shape का groove होता है यही converter इसको यह कहने का मतलब मैं ऐसा बोलूं कि यही आपस में को divide करता है उसके बाद मैं next point के अगर बात करों तो next point यह आ जाता है कि हमारी जो tongue है tongue की जो root से वो हमारे epiglotus से attach हो जाती है या फिर मैं ऐसा बोलूं कि यह जो tongue है ना इसका जो root है ना और यह है इसका tip तो इसका root है वो हमारी epiglotus से attach हो जाता है अब epiglotus से attach होने के लिए भी ध्यान से सुनिएगा epiglotus से attach होने के लिए भी तीन तरह के fold की मदद से वो attach होते ह यह जर दीगेगा कि एक दो तीन नमबर डाल रखेंक है मतलब यह हो गया लेटरल ओर टो प्लटीक फॉड और प्लटीक और यह हो गया लेटरल ग्लोसो एपलोटीक फॉड और एक middle epiglotic fold ये तीन तरह के glossary epiglotic fold है जिनकी help से और ये glossary epiglotic fold क्या है एक तरह की mucous membrane के fold है एक तरह की mucous membrane के fold है और इनकी मदद से इनकी help से हमारी जो root की जो tongue है वो हमारे epiglotes है उस epiglotes से attach होती आया समझ में यह हुई हमारे उपर की वाली बात यह हमारे general बाते हुई हमारे external features के बारे में बात करी अब मैं एक बता बात ना भूल गया मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि जो tip है यह tip क्या करती है कि rest करती है कहा हमारे upper incisor जो teeth है ना उसके behind में यह एक rest करती है मैंने क्या कर बोला कि जो हमारी जो tip है अगर जो tip की अगर में बात करूँ तो जो tip है यह वाला tip यह क्या है कहां पर rest करता है upper incisor जो teeth होते ना वह उसके behind में यह एक क्या करता है rest करता है उसके बाद में कुछ papilla के बारे में बात करूँगा तो पेपिला के अगर बात बाले में बात कर रहा हूं तो तीन तरह के तो जन्रल पेपिला उते हैं ज्यान से देखेगा सुनिए गार तीन तरह के जन्रल पेपिला बता हुआ पहले मैं डाइग्राम से बता हुआ फिर मैं थेओरी बता हुआ मेरी आदत क्या है कि जितना हो सकता है जितना हो सकता है मैं पूरा का पूरा डाइग्राम में एक्स्प्लेइन करने के कोसिस करना करता हूँ बट कुछ चीजे ऐसे होती है जिनको थेओरी में लिखना भी पड़ता है क्योंकि यार अगर अभी तो ठीक है मैं बता रहा हूँ बट अगर आप नोस पड़ते हो तो वह चीजे है ना वह वैसे डाइग्राम से एक्स्प्लेइन हो रही है सारी चीजे बट अगर उस टाइम याद नहीं आती तो उस टाइम हमारी थेओरी काम करती है तो थेओरी पे मैं हर चीज लिखता हूँ जो बिना अगर वीडियो देखे भी हम चीजे समझ सके वह सारी चीजे में लिखता हूँ तो दियान से देखेगा पहले मैं डाइग्राम बताऊँगा तीन तरह के पैपि इसके नीचे की तरह प्रिजेंट होता है उसको बोला जाता है वेलवेट पे पिला और यह जो मैंने इसकाई ब्लू से शो कर रखा है और इसी को बोला जाता है वेलवेट पे पिला को सरकम वेलट पे पिला और इसकी अगर बात करूं तो इसके जो नंबर है वो हो ना यार तो इसकी साइज 1 से 2 mm होती तो इसकी जो साइज है न वह एक से 2 mm होती जो मैंने आपर मेंचिन भी कर दिया और जो फेलवेट पे लाउता है न यह एक सिलंड्रिकल शेप का होता है और उसके बाद में नेक्स है यह एक सरकल के surrounded होता है इनके बाहर की तरफ एक circle surrounded होता है इसलिए circle-velled papula इसको बोला गया है किरेइक नाम में चीज चिपी है यार किसी भी चीज का जो नाम दिया जाता है वह बहुत सोच्वनच के दिया जाता है तो इसका जो नाम को वेलवेट पेपिला को circumvaluate क्यों बोला क्योंकि जो वेलवेट के बाहर सरकल से ऐसे structure surrounded होते हैं इसलिए इसको वेलवेट पेपिला बोला दे उसके बाद में next पेपिला है that can be fungi foam पेपिला अगर fungi foam पेपिला की अगर बात करो तो यह जो fungi foam पेपिला है यह हमारे टंग के tip पे या फिर साब लूकि टंग के margin पेपर प्रजंट आये और एक खास बात है कि आगर बात करो इसके जो नमबर है वो जयादा है जबकि compare अगर इसके number ज़ादा है बट इसकी size है वो कम है इसके number तो ज़्यादा है बट इसकी size छोटी है किसके compare में वेलवेट पे पिला के comparison में जो मैंने यहां पर लिख दिया largest in number smallest in size जबकि यहां उल्टा था इसका जो color है वो bright red color appearance होता है उसके बाद में next papilla है that can be philiform papilla होता क्या है philiform papilla बताता हूं कि यह हमारी जो टंग है इसके यह जो area है यह इसको बोला जाता है pre-circle area यह pre-circle area है और इस pre-circle area के अदर present होता है that can be philiform papilla correct आरे समझ में आया हा अगर philiform papilla की बात करो तो philiform papilla होता क्या है कि pre-circle area है उस pre-circle area के अंदर जो एक papilla present होता है इसको pre-circle area बोले जाए को यह maximum number होता है इसके और size है वो सबसे छोटी होती है सब इन comparison करूं नहीं होगी तो सबसे छोटी size इसकी होगी और एक खास बात की इसके देता है जबकि यह क्या देता है जब कि यह क्या लोगेग़ डैंगे जब्सक्राइब informant that नाbirस व्यट्स पर पर नमबर it is a distribution dorsal of tongue, कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है, कि जो foliate papilla होता है, यह foliate papilla के नमबर बहुत ही काम होते हैं, और यह हमारे टंग के पीछे की तरफ, एक dorsal of tongue की अगर बात करो, तो वहाँ पर distribution करते हैं, तो यह बात हुई हमारे papilla की, अब मैं बात करूँगा inner surface of tongue के बात करो, तो कहने का मतलब यह कुछ इस तरह का diagram है, यह हमारे टंग के बीच में से एक fold जा रहा है, जिसको बोला जाता है, frenum lingular, frenum lingular है क्या, जनली एक तरह का fold है, जो medially हमारे टंग के present होता है, और इसके लेटरली अगर बात करो, यह हमारा आ two, पर टंग का, और इसके लेटरली, जो frenum lingular के ठड़ा lighterly, एक फोल्ड प्रजयंट होता है जिसको डीप लिंगुलेल भी पहनब आल और उसके और लेटरली ले अगर जयें अगर उसके को उसके और अगर यहां पर पिखका फेम्रीबियर्टा प्रेजन होते हैं यहां उसके का तीन डियान से देखेंगा वे मि вас Dalja प्रेजेंट होता है जिसको बुला दा फ्रेजशन लिंगुलर और इस फ्रेजर लिंगुलर के थोड़ा सा लेटरली अगर बात करो तो वहां पर डीप लेटरली अगर जाऊं तो वहां प्ला का अफ एमरेट आफ के फोड़ों अब मैं बाताया था हां अब मैं मैं बात करता हूँ म्सल्स मॉ्सल्स के बारो में बात करूंकगाइस कि मसल्स फंकि अगर बात मुसल्स दो थारख्य मसल्स से एक होती है Gqua Gwagg G jh 2016 mw यहां पर मैं बात करूंगा इंट्रेंसिंग मसल्स का डाइग्राम है नीचे यहां पर मैं डाइग्राम बता हुआ यह एक्स्टेंसिंग मसल्स को समझाऊंगा वन बाइवन डिसकस करूंगा पहले मैं बात करूंगा डिसकस करूंगा एंट्रेंसिंग मसल्स के बारे में देखेगा वन बात करूंगा एक चीज बता हुआ एक बारीके से एक चीज बता हुआ मतलब एक भी डाउट नहीं रहने दूंगा अब देखो डियान से देखेगा इ यह मेंने हमारी टंग का डिएगराम बनायants और यहां पे यह एक अगर अगर आपश पहुंस पूच लीता है काम है तो आपको क्या बताना हे यह जो तंग होती है उस टंग को राइट और हमारी जो टंग है उसको राइट और लेट साइड में आप में डिवाइड करता है अब सबसे पहले मैं बात करता हूँ यह साइग यहां पर stick सरक्रव को ब्लेक के अंदर मतलब म्योक के नहीं मतलब मु Hao males present होती है और यह काम क्या करती है कि superior longitudinal muscles का काम क्या है अगर मैं इसके बारे में बोलू यह तो तो जो superior longitudinal 97 sekali Такy हमारी टंक करती है एक तो करती है एक ठो करती और कढ़ी गूसी बात कि डॉटसल सर्फेस अफ टंग है उसको कॉन्वेक्स का जो काम है वो करती है जनरली यह वाद समझ गयाई आप उसके बाल में बात करता हूं कि यहां पर यह होता है इस तरह से जीनियो ग्लसस और जीनियो क्राइब मसल्स के अगर बात करो अगर बात करो यह इसका क्या है ग्रीन और गारिकूट है अगर बात कर हो यह इसका काम क्या है इसका काम है कि शोट करता है और कौन क्यों करता है हमारी टंग को शोट करता है और कौन क्यों करता है उसके बार में नेक्स मैं बात करूंगा हमारे अगर मैं बात करूं कि जो ट्रांसवर्सल और फिर मैं बात करूंगा वर्टिकल्स तो यह जो ट्रांसव यह अगर बात करूं मतलब यह एक लॉंगिटे लाइन से जो हमारे टंग को एक नेरो नेरो करवाने का का प्रिवाइट करवादी नेरो में help करती है तो उसके बाद में वर्टिकल की अगर बात करूं तो यह हमारे एंट्रेयर बॉर्डर और इसका काम क्या हए कि यह टंग को ब्रोड़स प्रोवाइद करवा आजी तो जान से सुनिएगा दोबारा से बताता हूं मेरे क्या कहा इसले अं वह अर्त का मेरे इसले नहीं पितो स का है प्रप्राइज आया सहां आरिख करने में यह उसके बाद में Ones यह कॉॉर्ट कर दिए बट यह कमेटको यह कमेट यह कोंगमेट करती है के मतलब में प्रोवाइड करती है ones कि यह क्या था शोर्ट कर रहा था और कॉंके रृत हम यहां पर कॉंके नहीं नहीं यहां और कि यह हुई मारी सारे की सारी इंट्रेंसिंग मसल्सके बारे में बात मैं बात करता हूं यह हमारी extensive muscles है यह यह यहां पर एक mandibles है यह अपर mandibles यहां पर present है और इस mandibles के अगर बात करो तो इसके अंदर दो तरह की general tubercles present होते हैं एक आप उपर की side में present होता है general tubercles जिसको अपर general tubercles बोला जाता है नीचे की तरफ जो प्रेजन्ट होता है उसको लोवर्स जीनियर जो बरकास बोला जाता है में डिबास के इनदर जनरली प्रेजन्ट होता है उसके बार में नेक्स मैं बात करूँगा कि one by one बात करूँगा सबसे पहरे मैं बात करूँगा जो जीनियो ग्लसस के बारे में जीनियो ग्लसस के अगर बात करूँ तो जीनियो ग्लसस यह हमारे अपर जो जीनियो ग्लसस है इससे औरीजन होती है Geniogluses और कहां जाके कहां पर होती है यह एक हायार्ड बॉन के हां यू शेप की बॉन है हायार्ड बॉन यहां पे स्टाइड प्रोसेस ही अब मैं क्या बहुत आथा कि जो जीनियो ग्लसस है इसके अंदर तीन तरह के फाइबर प्रिजर्ट होते एक अपर फाइबर एक मेडल फाइबर और एक लॉ में तो यहां जाके इंसर्ट हो रहे और जो लोवर अगर fiber की बात करूए हमारे हाइड बोन के यहां पर जाके मतलब यह हुआ यह सोधी वा मैंने गलत बता दिया था कि हाइड बॉ॑ं इसका only lower होगा क्योंकि यह कुछ इस तरह से ऐसे फाइबर जा रहे है मतलब नीचे तक जाएंगे पिले तो यह black color वाली है यह genocluses क्योंकि blue color वाली की अगर बात करो ना तो blue color वाली तो मेरी other है मतलब मैं बात कर रहा था इस genocluses black वाले की बारे में बात कर रहा था यह है genocluses similarly अगर मैंने कहा कि इसका जो अपर जो पार्ट है वो तो टिप से tongue of tip से attach है middle वाला dorsum of tongue से attach है और lower वाला जाता जाता हमारे higher bone से inserted होता है जानली जो tip के अगर बात करो तो यह हमारे tongue को retract करने में help करती है और dorsum के अगर बात करो यह हमारे tip को depress करने में help करता है और अगर highwood के अगर बात करो यह pull करता है forward part of a tongue and protract the tongue and trade forward and trade branch यह मतलब sorry protract the tongue forward केने का मतलब क्या है जान से सुमझिएगा जो higher की अगर बात करो तो higher क्या करता है हमारी जो tongue है ना उस tongue को बहार की तरह पूल करेगा देखो मैंने क्या कहा कि higher bone क्या अगर एगा कि हमारी जो tongue है उस tongue का भी ज्यान से सुनिएगा एक एक चीज़े बारिकी से बनाओ या टंग का भी posterior part नहीं या only posterior part है उसको बहार की तरफ पूल करेगा एक तो यह काम करता है दूसरा काम कि और बाहर की तरफ जो एक्स्टेंड करेगा टंग को और उसको मतलब बाहर की तरफ जो उसने पूल किया टंग को मतलब पॉस्टेयर पार्ट को और बाहर की तरफ प्रोट्रेट करेगा टंग को दो काम है जो मैंने यहाँ पर mention कर दिया है तो कभी आप notes पढ़े हो तो आपको problem ना हो इसलिए मैंने यहाँ पर सारी चीज़े लिख दी है अब यह हुई जेनियो glasses के बारे में बात अब मैं बात करता हूँ पलेंटो glasses के बारे में यह पलेंटो glasses ग्रीन से शो कर रखा है मैं यह पलेंटो glasses के इस साइड में यहाँ पर अगर मैं बात करूँ फेरेंजियर पार्टे इस साइड में अगर बात करूँ औरल पार्टे क्योंकि मैंने कहा था रहा क्योंकि बोडी के इंदर बताया था मने कि दो तरह के पार्टे पर पार्ट एक लगर पार्ट जो अपर पार्ट खूता है क्यूंकि वहां पर फिला प्रेज़ेर कुस करी तो इसकेbीच से एवे प्रेजेंट होता अब Palantoglossus का जो origin कहा होता है यह Oral Surface of Palatine Heponyrosis है यह Palatine Heponyrosis है इसका अब इसका जो action के अगर बात करूं तो action क्या है इसका इसका एक्षिन है कि Closed Orangopharyngeal Muscles और इसको इसका एक्षिन है उसके बाद में Genioglossus हो गई Palantoglossus की बात हो गई अब मैं बात करता हूं Hypoglossus यह है Hypoglossus जो मैंने Orange Show कर रही है Hypoglossus हमारे Side of Tongue से यहां से origin हो रही है और यह हमारे Hired Bond है इसके यहां पर जारी है तो Side of Tongue से और Hired Bond के बीच में एक Muscles प्रेजेंट होती है एक Extrancing Muscles जिसको Hypoglossus बोला जाता है Hypoglossus Muscles का action क्या है कि यह क्या करता है Tungue को Depress करता है Tungue को Depress करता है और Dorsal Convex Provide करवा देता है और Retreat करता है Tungue को जो सारी चीजे मैंने यहां पर mention कर दी है अब देख लीजीएगा Notes में अगर आपको देखना हो तो उसके बाद में यह Hypoglossus हो गई Genioglossus हो गई Palantoglossus हो गई अब Styloglossus के बारे बात करता है Styloglossus हमारे Styloid Process से यहां से ओरिजन होती है और कहां Side of Tungue तक यहां पर जाती है यह Styloglossus है और यह Styloglossus का action क्या है कि यह Pull करता है Tungue Upward और Backward मैंने क्या कहा Tungue Upward और Backward यह क्या करेगा Pull करेगा तो इसका भी action मैंने यहां पर लिख दिया है अब मैं उसके बार में बात करूँगा इसकी address supply के बारे में बात करूँगा तो और एक चीज़ बताना भूल गया था मैं कि जीनियो Glossus को Life Saving Muscles भी बोला जाता है Life Saving क्यों बोला जाता है क्योंकि यार यह Retract में depression में इनमें help करिए तो एक Life Saving के का ही तो काम करिएन आया और यह सारे के सारे जो पार्ट है upper मतलब वो टिप के साथ इनसर्टेट होता है वह यहां पे middle वाला dorsum के साथisma के साथ table होता है और lower वाला हायत के साथisma resurrected are मतलब यह सारे के तरह करा है इस लिए इसको friendship muscles भी बोलते हैं, friendship muscles बोलू या life serving muscles बोलू, दो चीज़े बोलते हैं, तो यह सारी चीज़े मैंने action के बारे में बताया, कि इसका action और phalantoclesis का close the orangopharyngeal muscles, genioclesis का action है, depressed and retract and hypoklosis का action है, इसका एक और phalantoclesis का action है, अब मैं बात करूँगा आर्ट्रे सप्लाई के बारे में, आर्ट्रे सप्लाई एक छोटा सा topic है, बता देता हूँ, आर्ट्रे सप्लाई इसकेंदर होती है, टंक के, जो आर्ट्रे सप्लाई होती है, वो हमारी lingular artery है, वो आर्ट्रे सप्लाई करती है, तंक, और जो एक पर है की axonal keratotard artery है, उसकी branches, मैंने क्या क्या क्या, ध्यान से देखेगा, ध्यान से सुनिएगा, बोरियत महसूस नहीं कर करने का आया है, तो आर्ट्रे सप्लाई के अगर बात करों, तो आर्ट्रे सप्लाई कोड करता है, हमारी टंक की, वो lingular artery करती है, और यह lingular artery है, यह भी axonal keratard, जो axonal keratard artery है, इसकी branch है, एक बात तो यह, दोसी बात, कि कुछ additionally भी supply होती है, और कुछ additional supply होती है, roots, जो tongue of roots के अगर बात करो, तो वो कुछ additional supply करती है, क्या additional supply करेगी, दो additional supply करेगी, एक तो tonsillar branch of facial artery supply करेगी, और एक ascending pharyngeal branch supply करेगी, और जो ascending pharyngeal branch है, यह भी एक external keratard artery है, इसी की branch है, पहले समझ में आया, तो उसके बाद मैं artery supply हो गई, अब मैं बात करूँगा, वेनेस drainage, वेनेस ड्रेनेज की अगर बात करो, तो principal vein है, यह एक largest vein है, और यही एक deep lingular vein, आपको यादो, तो मैंने इस तरह का diagram बनाया था कुछ, और वहाँ diagram के अंदर आपको याद हो, तो मैंने वहाँ पर बताया था, कि बीच के अंदर होता है, मेरा एक फ्रेंलम lingular, और उस फ्र और धोड़ा literally जाओं, तो प्लेका, फिबरेलैर के ford present हों, तो जो frame lesser ling necessary है, उसके laterally जा रहा हूं, गयां ज्यादा literally नहीं जा रहा है, क्योंकि ज्यादा literally जाओंगा, तो फिर थो fand present होंगे, ठोड़ा बने जाए, जो deep lingular vein, यह दो वेनी है, वो company करती है lingular artery, और एक वेना कावा है यह एक कंपनी है एक हाइपोग्लोसस नर्व की तो ध्याल से सुनिएगा ध्याल से देखेगा कि यह हमारी यह वाली तो क्या है हमारी डीप लिंगुलर वेन है यह वाली उपर वाली और यह वाली है वेना कमिटी तो वेना कमिटी और डीप लिंगुलर आपस मे communicate होती है और एक lingular vein का formation करती है और lingular vein deep lingular और vein a community ये तीनों मिलके formation करती है तीनों की तीनों जाती है internal general vein के अंदर ये हुई हमारे venus drainage के बारे में बात अब मैं बात करूँगा lymphatic drainage और उसके बार में last and final बात करूँगा नरुष supply के बारे तो lymphatic drainage समझते हैं इसको में diagram से बता है तो अगर lymphatic drainage के अगर बात करूँ तो चार तरह के point पढ़ेंगे lymphatic drainage के उदर ये हमारा जो tip of tongue है इस tip of tongue है ये bilatery drain करता है submental lymph nodes के अंदर एक तो ये lymph node यहाँ पर drain करता है मैंने क्या गहा कि tip of tongue है वो bilatery drain करेगा submandibular lymph nodes के अंदर और एक उससे जो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ anterior जो टू थर्ड के अगर बात करो इसके some part के अगर बात करो कुछ part है इसका वहाँ पर एक unilaterally present होता है ये कुछ ऐसा fold present होते हैं जो drain करते हैं submandibular lymph nodes के अंदर submandibular fold होते हैं जो हमारे drain करते हैं submandibular lymph nodes के अंदर और उसके उपर की तरफ जो posterior one third के अगर बात करो वहाँ पर कुछ जुगलो हमोहाइट फोल्ड होते हैं जो drain करते हैं जुगलो हमोहाइट के अंदर और इसी जुगलो हमोहाइट को lymph node of tongue बोला जाता है समझ मैं है और इसके posterior ही अगर बात करो तो वह upper deep of cervical lymph node के अंदर drain करता है posterior most part दे जो तो चार तरह के lymph, lymphatic drainage के अंदर चार तरह के lymph nodes के अगर बारे में बात की अपन है कि पहला जो lymph nodes है वह चुट्टी पॉफ टंग है वह bilateral drain करती है summandibular lymph nodes के अंदर second वाला drain करता है unilaterally summandibular lymph nodes के अंदर third वाला जो यह एक drain two third का some part है और जो posterior है जो अगर बात करूँ one third की इसका जो some part है वह drain करता है जिबलो होमाइट के अंदर और posterior ही अगर बात करो तो वह done करता है upper deep of cervical lymph node के अंदर posterior most part है तो चार तरह के lymph node पढ़े पने हम में बात करता हूं nerve supply की तो ध्यान से देखेगा और ध्यान से सुनिएगा nerve supply तो nerve supply motor और एक sensory दो तरह की supply पढ़ेंगे motor की अगर बात करो तो सभी तरह के जो extensive और intrinsic muscles अपनने पढ़ी अब आपको याद होगा intrinsic के अंदर मैंने पढ़ी की superior longitudinal, inferior longitudinal, transversal और vertical चार तरह की पढ़ी की extrinsic के अदर genioglossus, hypoglossus, palantoglossus, styloglossus पढ़ी की तो सभी तरह की intrinsic और extrinsic जो है हमारी muscles वो एक hypoglossus nerve उसको supply करता है यह चीज़े आपको समझ में आ गही होगी except palantoglossus है इसको supply करता है vego ascensory complex यह हो लिए exception जो आपको याद रखना है यह double bar repeat हो गया यह बात एक ही है अब यह हुई हमारे motor अब sensory की बारे में बात करता हूं sensory की अगर बात करूं तो ध्यान से सुनिएगा ध्यान से देखिएगा यह यहां पर हमारे velvet पे पिला होता है तो ध्यान से देखिएगा आपको confused नहीं हो है मतलब आपको आप यह सोचो याद GS मतलब क्या है TS मतलब क्या है इसलिए मैं नहीं है आपर लिख दिया सारी चीज़ा mention कर दिये GS मतलब general sensation है TS मतलब test sensation है तो हमारे entry two-third के अंदर general sensation के लिए lingular nerves responsible होती है और test sensation के लिए koda tympanic responsible होती है यह याद रखिएगा यह चीज याद रखिएगा कि पूरे के पूरे entry two-third के अंदर general sensation के लिए lingular nerve और test sensation के लिए koda tympani responsible होता है बट accept है वेलवेट पे पिला नहीं responsible करता इसको छोटके पूरे के पूरे पूरे पार्ट के अंदर general sensation के लिए यह और test sensation के लिए यह responsible होती है आया समझ में यह accept है इसलिए मैंने cross लगा रखा है उसके बाद में मैं बात करूंगा posterior one-third की तो उसके लिए glossopharyngeal responsible होता है जो हमारे दोनों general glosses test sensation के लिए responsible होता है दोनों के लिए इसके पीछे के तरफ अगर बात करों यह largest laryngeal nerve है internal laryngeal nerve इसको supply कोन करता है पीछे की तरफ internal laryngeal nerve है इसको vagus nerve जनरली यह posterior part को ढौ़ए करता है इसके तुरू यह vagus nerve है ये इंटर्नल लेरेंजे नर्व के द्वारा सप्लाई करता है ये सानी चीज़े है तो तो आसा करता हूं कि ये वीडियो आपको समझ में आई होगी होगी अगर ऐसा हुआ है तो प्लीज लाइक से और सब्सक्राइब माइडिकोस इस्टूडियो यूटूब चैनल और इस वीडियो के अंदर मैंने पूरी की पूरी जो टंग है उसको खतम कर दिया है एक वीडियो के अंदर पूरी के पूरी टंग है अगर आप पढ़ते भी हो ना तो अगर आराम से भी पढ़ते हो ना तो दो गुंटे तो कम से कम मीनिमम है या ठंग को पढ़ने के लिए अगर धंग से समझ के याद करते हो तो बट यह जो वीडियो है उली 35 मिनट का वीडियो है और 35 मिनट के अंदर पूरी की पूरी जो टंग है उस टंग का रिविजन हो गाएगा और एक एक चीज का रिविजन होगा मतलब जितनी भी इंपोर्टेंट चीजे हैं वो मैंने सारी चीजे कवर करने की कौसिस की कुछ चीजे ऐसी भी है जो छूट गई है इस वीडियो के अंदर वह आप किताब से देख लो क्योंकि जो इंपोर्टेंट चीजे इस भी वह सारी चीजे मैंने बताई है और जो इंपोर्टेंट चीजे नहीं थी वह मैंने नहीं बताई है तो इस वीडियो के अंदर तंकी एक्शनल फीचर्स उसके पेपिला इंट इनल सर्वेस, मॉसल सप्लाई, आर्ट्रे सप्लाई, वैनस ड्रेनेज, लेंपडिक ड्र आप बुक्स से पढ़ लीजिए, मैं यहाँ पर बना सकता था आप यार फिर वीडियो बहुत जादा लंबी हो जाती है तो उसको देखने में काफी दिक्कते होती है, तो क्लिनिकल आप बुक्स से पढ़ सकते हो, अदर फिर भी कोई दिक्कत आए, चलेनिकल में, तो मैं उ एड एनिकल का एक इंपोर्टेंट एसन है, एक इंपोर्टेंट टोपिक हा जान रही है, थैंक जी